उत्रा खंड में गुद्रत जम कर कहर धा रही है। मांसवाडा में हाईवे पर भुवस खलन की वज़ा से केदारनात यात्रा प्रभावित हुई है। हाईडल पावर प्लान्ट पूरी तरह से शतिक ग्रस्त हो गया। आसपास के लाके में बिजली सप्लाई पूरी तरह से ठप हो गई है। ग्रामिल पावर हाईडल के मरमत में जुटे हैं। ये हाईडल पावर प्लान्ट तीन महीने पहले ही लगाया गया था। असम के मौजली में ब्रंपुत्र नदी में एक नाओ में सवार तीन लोग धार के बीच फंसे उन्हें बचाने के लिए करीब तीस लोग बांस के बने पुल पर पहुँचे अचानक बांस के ये पुल ढह गया और तीस लोग नदी के तेज धार में जागिरे हाना की गनिमत रही की तेज बहाओ में बह रही लोगों को आगे के गाउं की लोगों ने सुरक्षित निकाल लिया बिहार के खरीब दस जिले बार की चपेट में हैं मुजफरपूर मुरॉल प्रखंड में तिरहूत नहर में बना तटबंध तूट गया जिसकी वज़ा से दरजनों गाउं बार की चपेट में आ गए हैं सड़क और घरों में कई फुट पानी भर गया है कई गाउं तो टापू बन गये हैं मुसीबत में फंसे लोग प्रशासन से मदद नहीं मिलने से नाराज हैं समस्तेपुर में करह नदी ने खत्रे की घंटी बजा दी है नदी पर बना तटबंध कमजोर होने से चार पंचायतों में बार का खत्रा पैदा हो गया है प्रशासने रेड अलर्ट जारी करते हुए इलाके को खाली करने और उंचे अस्थानों पर जाने के आदेश दिये है यूपी के बहराइच में घागरा नदी में छोड़ा गया पानी तबाही मचा रहा है जिले में चार तहसील के पांच दरजन से ज्यादा गाउं बार की चापेट में है घागरा नदी नेपाल से छोड़े गए पानी की वज़ा से उफान पर है बार की वज़ा से करीब एक दरजन संपर्क मार्क जलमगन हो चुके हैं बार में फंसी लोगों ने घरों की चछतों पर शरन ली है राजस्तान के धौलपुर में पारवती नदी कहर धा रही है सावन के अंतिम सुमवार को ही बारिश के बाद नदी में उफान आ गया नदी के दोनों और गाड़ियों और लोगों की भीड जमा हो गई खुरदिया घर पर नदी का रौद रूप देखकर लोग दहशत में आ गए लहरें पथर की चटानों से टकरा कर समंदर की तरह उचाल मार रही थी जैपुर में भारी बारिश के बाद सुदर्शन नाला उफान पर आ गया नाले का पानी साड़कों पर इतनी तेजी से आया कि एक कार भी बह गए गनिमत रही कि लोगों ने कार में सवार दो योबकों और एक महिला को सुरक्षित बचा लिया सुशान के पिता केके सिंग ने मुंबई पुलिस पर बड़ा आरूप लगाया है केके सिंगा कहना है कि उन्हें पहले ही सुशान के जान के खत्रे का अंदेशा हो गया था जिसे लेकर उन्होंने 25 परवरी को मुंबई पुलिस को वर्टसेप पर शिकायत की थी लेकिन 40 दिन तक मुंबई पुलिस ने कोई आक्शन नहीं लिया जिसके बाद उन्हें पटना पुलिस की मदद लेनी पड़ी सुशान के पिता के आरूपों को लेकर मुंबई पुलिस की सफाई आई है मुंबई पुलिस का कहना है कि वर्टसेप के जरिये मिले संदेश पर वो शिकायत नहीं दर्ज कर सकते थे इसके लिए परिवार को लिखत शिकायत दर्ज करने के लिए कहा गया था लेकिन परिवार की और से कोई भी लिखत शिकायत दर्ज नहीं हुई पुलिस के बीच मची खीस्तान के बीच सुशान के वकिल विकास सिंग ने एक बार फिर सीबी आई जांच का मुद्दा उठाया है सुशान के वकिल ने मुंबई पुलिस के जांच पर सवाल खड़े किये हैं और साफ किया है कि सुशान्थ के पिता से बादचीत के बाद वो CBI जाँच के लिए जाएंगे। सुषान्थ के दोस्त सिधार्थ पिठानी ने मुंबई पुलिस को सिधार्थ के जीजा का एक मैसेज फोवर्ट किया है जिसमें उन्होंने सुषान्थ के खराब संगत का जिक्र किया है सिध्धार्थ के मताबिक सुशान्थ के जीजा का कहना है कि वो संदेश सिध्धार्थ के लिए थे जिसे उन्हें दिखाने के लिए कहा गया सुशान सिंग राजपूत के परिवार वालों का रोप है कि सुशान के अकाउंट से पूजा पाठ के नाम पर पैसे निकाले जा रहे थे पारिवारिक सुत्रों ने आज तक को सुशान सिंग राजपूत के कोटक महिंदरा बैंक अकाउंट के स्टेटमेंट दी है जिसके कोटक महिंद्रा के बैंक खाते से 14 जुलाई 2019 से लेकर 15 अगस 2019 तक लगातार किसी पंडित के नाम पर पैसे ट्रांसफर किये जाते रहे ये पैसे लाखों में है जिससे हजारों में कई बार निकाला गया महराष्टर के पूर्व सीम देवेंद्र फर्णवीस ने जांच को लेकर महराष्टर सरकार पर निशाना साधा है फर्णवीस का कहना है कि महराष्टर सरकार बिहार पुलिस की जांच में सहयोग नहीं कर रही है विनेतिवारी के कौरंटीन को लेकर फड़नवीस ने सरकार पर निशाना साधा है सुशान्थ केस की जाच करने पहुंचे पटना के सिटी एस पी को मुंबई में कौरंटीन किये जाने पर बिहार सरकार बेहद खफा है खुद पटना आईची ने इस बारे में बीमसी को चिट्टी लिखी है लेकिन बीमसी अपनी कार रवाई को कानूनी बता रही है बीमसी ने पटना में फोन करके मुंबई में पहले से जाच कर रहे बिहार पुलिस के चार अधिकारियों का भी पता पूछा है माना जा रहा है कि बीमसी इन चारों को भी कौरंटीन करने की तैयारी में है मुंबई पुलिस का कहना है कि बीहार के आईपियस को कौरंटीन किये जाने से उसका कोई लेना देना नहीं है लेकिन मुंबए पुलिस अभी भी इस बात पर अड़ी है कि बिहार पुलिस को सुशान्थ केस के जांच करने का अधिकार नहीं है बिहार के ग्रिर राजमंत्री भी ये दलीर दे रहे हैं कि बिहार पुलिस के सहीयों के मामले में कानूनी दखल के बिना मुम्बे पुलिस कोई कदम नहीं उठाएगी सुशान्द केस की जाच सीबी आई को सौपने को कहा है रिया चक्रवर्ती के पुलिस की पहुँच से दूर होने के सवालों के बीच रिया के वकील ने कहा कि रिया मुम्बई में है रिया को सुशान्द के अंतिम संसकार में शामिल नहीं होने दिया गया था रिया ने जाच में सहीयों किया है इस मामले में बिहार पुलिस की जांच क्षित्रा धिकार से बाहर है राद भर की बारिश में मुंबई फिर पानी पानी हो गए निचलेला के लबालब हो गए किंग सरकल की सडकों पर तो करीब दो फीट तक पानी जमा हो गया इसके अलावा हिंद माता सायन माटूंगा खार सववे में भी कई लाकों में पानी में गाड़ी फंस गई और लोग रात में धक्का लगाते दिखे मौसम विभागनी मुंबई और उसके आसपास के लाकों में आज और कल भी भारी बारिश का अलट जारी किया है मौसम विभागनी मार्केट इलाके में जहां पर तस्वीर में देख सकते हैं गांडी मार्केट इलाके के दोनों तरब पानी भरा हुआ है करीब यह से दो फीर तक पानी भरा हुआ है मौसम विभाग के मुताबिक ये मुंबई में मानसून का दूसरा पड़ाव है मुंबई करूं को 4 और 5 अगस्त को बाहर निकलने से बचने की सला दी गई है 6 अगस्त को भारी बारिश का कहर कम होगा BMC के मुताबिक मुंबई में 10 घंटे में 230 mm से ज़्यादा बारिश हुई है BMC ने लोगों को समंदर के किनारों से दूर रहने को कहा है मुंबई में आज दो पहर 12 बचकर 47 मिनट पर हाई डाइड की भी आशंका है अयोध्या में भूमी पूजन से पहले ही राम नगरी के सर्यो घाट रोशनी से जगमग हो चली है अयोध्या में सर्यो किनारे ऐसी आभा पहले किसी ने नहीं देखी थी पूरे घाट को शांदार LED लाइटों से रोशन किया गया है सर्यों किनारे LED लाइटें लगाई गई हैं और घार पर इनकी रोशनी ऐसा आभा मंडल पैदा कर रही हैं जिससे लाखों राम भक्तों का मन मंत्र मुग्ध हो गया है अयुद्या में राम मंदर के भूमी पूजन में 5 अगस्त को 175 महमानों की लिस्ट तयार की गई है इनमें 135 साधु संथ हैं जो अलग-अलग मठों और अखारों से जुड़े हैं इनमें भारत के अलावा नेपाल के साधु संथों को भी नियोता भेजा गया है इसके अलावा फैज़ाबाद के पद्म शेरी मुहमद यूनूस और बावरी मस्जित के पक्षकार रही इकबाल अंसारी को नियोता मिला है राम मंदिर भूमी पूजन में महेश भक्चंद का और पवन सिंगल मुख्य यजमान होंगे भूमी पूजन के दोड़ान पिये मुदी के साथ मंचपर, संग प्रमुक, मुहन भागवत, ट्रस्ट के अध्यक्ष, निर्ट गुपाल दास, यूपी की राज्यपाल, आनंदे बेन पटेल और मुख्य मंत्र योगी आधित तनाथ मौजूद रहेंगे पांच अगस्त को प्रधान मंत्री नरेंद्र मुदी सुभा करीब सवा 11 बजे अयुध्या पहुँचेंगे अयुध्या में मोदी सबसे पहले हनुमान गढ़ी मंदिर जाकर दर्शन करेंगे, फिर राम लला का दर्शन कर, भूमी पुजन कारक्रम में हिस्सा लेंगे बोवी पुजन के लिए सौ पवित्र नदियों का जल और 150 पवित्र देवालायों की मिट्टे इस्तेमाल की जाएंगी राम के रंग में रंगी अयुध्या में उत्साह चरम पर है, तीन दिन का अनुष्ठान शुरू हो गया है सुमवार को विधिविधान से पांच ब्राहमनों ने प्रत्थम पूजनिय श्री गनेश जी की पूजा की गनेश के बाद श्री राम की कुल देवी बड़ी देवकाली की पूजा की गई बड़ी देवकाली के बाद सीता की छोटी देवकाली की पूजा की गई राम जन भूमी परीसर में नव शिलाओं का भी पूजन किया गया है अयुद्या में भूमी पूजन के निमंतरन कार में सिक्योरिटी कोड लगाया गया है हाट ये कार पर एक नमर है जिसके आधार पर पुलिस मेहमानों को प्रवेश देगी एक बार एंट्री करने के बाद कोई बाहर नहीं निकल सकेगा मोबाल इलेक्ट्रोनिक उपकारन कैमरा ले जाने पर भी पाबंदी रहेगी प्रवेश द्वार पर सगन चेकिंग की जाएगी पांच अगस्त को अयुध्या में किसी भी बाहरी वाहन को प्रवेश नहीं करने दिया जाएगा गाडियां सिर्फ रंग महल बेरियर तक ही ले जाई जा सकेंगी जिन मेहमानों को सिक्योरिट्री कोड वाला निमंत्रन पत्र मिला है उन्हें हर हाल में सुभा साड़े दस बजे तक प्रवेश सुनस्चित करना होगा भूमी पुजन का कारकरम सुभा आठ बजे से दो पहर दो बजे तक चलेगा अयुध्या में पांच अगस्त को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के स्वागत की भी भव्य तयारी की जा रही है अयुध्या में उन्हें लकड़ी की बनी दुरलब डेड़ फिट की कोडन राम और एक फुट की लवकुष की प्रतीमा भेट की जाएगी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को धी जाने वाली ये प्रतीमा अयुध्या शोद संस्थान के तरफ से करनाटक में बनवाई जा रही है जो लगभग तयार हो चुकी है प्रतीमा उत्तर प्रदेश सरकार के संस्कृति विभाग की तरफ से भेट की जाएगी इन मूर्तियों को विशेश रूप से करनाटक में प्रेजिडेंट अवोर्ड से सम्मानित शिल्पकार राम मूर्ति तयार कर रही है अयुध्या में राम मंदिर के भूमी पूजन के मुहुर्ट को लेकर सियासी संग्राम जारी है कॉंग्रिस निता दिगविजा सिंग ने चतुर मास में मुहुर्ट पूजन पर सवाल उठाते हुए कोरोना का भी हवाला दिया यूपी के सियम योगी आदित नाथ ने पलटवार करते हुए कहा कि इस एतिहासिक मौके पर कोई नकारात्मक बात ना करे तो वे लोग अपने राजनितिक सत्ता के लिए जन्भावनाओं के साथ खिलवार करते हैं समाज को जाती मत मजब के आधार पर बांडते हैं राम मंदिर भूमी पूजन कारिक्रम की महा कवरेज के लिए आज तक की बड़ी टीम अयुध्या में मौजूद है आधि रात में कैसी दिख रही है अयुध्या हम इस वक्त राम की पैड़ी पर हैं वो आइकोनिक जगा जो अयुध्या की नई पहचान बनकर उभरा है आप इस वक्त देर रात के वक्त अयुध्या की लाइटिंग देख सकते हैं यह वो जगा है जहां हर साल दीपोट सो मनाया जाता है और इस साल तो यह दीपोट सो खास है क्योंकि पांच तारिख को पांच अगस्त को प्रधान मंत्री मोदी यहां अयुध्या आ रहे हैं खूबसूर्ती देख लीजिए और साथ साथ रात के इस वक्त का यह नजारा देख लीजिए अधिया में पांच अगस्त को भूमी पुजन के लिए काशि विद्यूत परिशत के तीन विद्वान अयुध्या पहुंचे हैं इनकी देखरेक में भूमी पुजन किया जाएग इन्हें खास तोर पर बनारस से बुलाए गया है विद्वानों का कहना है कि अभिजीत मुहुर्त में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भूमी पुजन करेंगे जिसमें भगवान राम का जन्म हुआ था एक दिन के आकड़ों के मामले में अमेरिका और ब्राजिल को पचाड़ कर भारत पहले नमबर पर पहुंच गया है 24 घंटे में कोरोना के 52,972 नए मरीज सामने आए जबकि 771 लोगों की मौत हो गई वहीं अमेरिका में पिछले 24 घंटे में करीब 47,000 और ब्राजिल में 25,000 से ज़्यादा नए मरीजों की पुष्टी हुई है अब तक देश में कुल मरीजों का अंकड़ा 18 लाग के पार पहुंच गया है जब 39,135 लोगों की मौत हो चुकी है कोरोना के बिगरते हालात पर राहूल गांधी ने मोधी सरकार पर निशाना साधा राहूल गांधी ने कोरोना को लेकर आज तक की टैली ट्वीट करते हुए केंदर पर तंसकसा उन्होंने लिखा कि सही वक्त पर सही फैसले का मतलब है भारत अन्य देशों के तुलना में बेहतर है महामारी का सबसे ज्यादा प्रकुप महारास्टर जेल रहा है राज में पिछले 24 गंटे में गरीब 9,000 नए मरीजों की पुष्टी हुई है जबकि 266 लोगों की मौत हो गई कोरोना संक्रमितों का अंकड़ा 287,000 के पार पहुँच गया है महारास्टर में रिकावरी रेट 63.76 फीजदी तक पहुँचा है फिलहाल राज में एक्टिव केस की संख्या 1,47,000 से ज्यादा है दिली में रिकावरी रेट बढ़कर 89.72 फीजदी हो गया है सुमवार को राजधानी में कोरोना की 805 नए मरीज सामने आए जबकि 17 मरीजों की मौत हो गई दिली में संक्रमितों का अंकड़ा 1,24,000 के पार पहुँच गया है जबकि महामारी से अब तक 4,000 से ज्यादा लोग अपनी जान गवा चुके है पिछले कुछ दिनों में केंद्रिय ग्रिह मंतरी अमित शाह के संपर्क में आई सब ही लोगों को 14 दिन कौरंटीन रहना होगा कानून मंतरी रवी शंकर प्रसाद ने खुद को आईसोलेट कर लिया है हाना कि उनके रिपोर्ट नेगेटिव आई है केंद्रिय ग्रिह सचिव अजे कुमार भला ने भी अपने आपको कौरंटीन कर लिया है शनीवार को अजे कुमार ग्रिह मंतरी अमित शाह से मिले थे मद्य प्रदेश के मुख्य मंतरे शिवरा सिंग चौहान को भी अभी कुछ और दिन अस्पताल में बिताने होंगे सीम की दूसरी कोरोना रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है रविवार को उनका टेस्ट करवाय गया था शिवरा सिंग भोपाल के चिरायू मेडिकल अस्पताल में 25 जुलाई से भरती है डॉक्टरों के मताबिक उनके रिपोर्ट पॉजिटिव आई है लेकिन स्वास्थ पूरी तरह से सामाने है जहरखन में सीम दफतर के 17 कर्मचारियों के रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आने से हर कम्प मच गया है रविवार को सीम हेमन सोरियन के पतने के ड्राइवर सहित कुछ लोगों में संक्रमान के पुष्टी हुई थी इसके बाद सीम दफतर के बागी कर्मचारियों के जाच करवाई गई इनमें से 17 लोग संक्रमिट पाए गए है पंजाब में जहरिली शराब से मरने वारों की संक्या 108 तक पहुँच गई है इस मामले में सोमवार को पंजाब पुलिस ने 12 और लोगों को गिरफतार किया है पकड़े गए लोगों में दो कारुबारी भी शामिल है अब तक कुल 37 लोगों को गिरफतार किया जा चुका है अमरिस सर तरंतारन और बटाला में हुई मौतों के मामले में सस्पेंट किये गए दो डियस पी और चार एसेचों के खिलाफ वीभागिया जात शुरू की गई है मद्य प्रदेश के श्योपुर में पुलिस ने एक ब्लाइंड मरर के सुलजा लिया है विवाहित महिला के हत्या के मामले में पुलिस ने उसके बड़े भाई और छोटी भावी को गिरफतार किया है पुलिस के मताबिक दोनों के बीज अवैस संबन थे जिसका पता राखी बांधने आई बेहन को चल गया था राज छिपाने के लिए दोनों ने मिलकर उसे मौत के घाट उतार दिया यूपी के फिरोजबाद में मकान को लेकर रिष्टेदार आपस में बिढ़ गए दोनों गुटों ने एक दूसरे को बुरी तरह से पीटा सड़क पर गरीब आधी घंटे तक जम कर हंगामा हुआ मकान में रह रही महिला का कहना है कि उसका देवर उसे घर से निकालना चाहता है इनकार करने पर मामला मार पिर तक पहुँच गया पुलिस मामले में जांच की बात कर रही है बैतूर में प्रेमी जोड़ी की हत्या के मामले में पुलिस ने एक शक्स को गिरफतार किया है पुलिस के मताब एक मामला प्रेम त्रिकोर का है गाउं में ही रहने वाले मंगल नाम के शक्स ने दोनों को मौत के घाट उतार दिया मंगल महीला का पूर्व प्रेमी है शनिवार को तीनों के बी जगड़ा हुआ था जिसके बाद मंगल ने कुरारी से उनके हत्या कर दी गाजियाबाद में 27 जुलाई को सूट केस में मिले शव की पहचान अभी तक नहीं हो पाई है शुरुआती जांच में पुलिस ने दावा किया था कि मिर्त योवती बुलंद शहर के रहने वाली है लेकिन वो योवती अलीगर में जिन्दा मिली है पुलिस ने सूट केसे बरामत किये गए शव को फिलहाल दफना दिया है अब डियने के आधार पर उसके शिनाख्त की कोशिश की जा रही है यूपी के हत्रस में मामूली विवाद में दो पड़ोसियों के बीच जम कर पत्रा हुआ दोनों तरफ से घरों की छटों से एक दूसरे पर पत्थर पैंके गए संगर्ष में कई लोग घायल हुए है एक ही समुदाई के लोगों में तराजू से नापतोल को लेकर विवाद हुआ था इस मामले में पुलिस ने चार लोगों को गिरफतार किया है मुझफर नगर में पैट्रोल पम मालिक से दस लाग की रंगदारी मांगने के मामले में पुलिस ने तीन शातिर बदमाशों को गिरफतार किया है रंगदारी सांडू गैंग के नाम पर मांगी गई थी पुलिस के मताब में किये साज़िश कारूबारी के भांजे ने रची थी पुलिस ने कारूबारी के शिकायत के बाद तीनों को धर दबोचा हालांकि आरूपियों का कहना है कि रंगदारी की मांग मजाक में की गई थी राजस्तान के अलवर में पुलिस ने फोर्व विधाय के बेटे सहे तीन लोगों को हत्यारों के साथ गिरफतार किया है पुलिस के मताबिक ये तीनों किशन गढ़ बास में किसी वारदात को अंजाम देने की फिराक में थे इनके कबजे से पुलिस ने एक पिस्टल, दो धारदार चाकू और दो कार जब्द की है जारखन में गरवा जिले में एक चौदा साल के बच्ची के साथ रेप का मामला सामने आया है परीजनों के मताबिक बच्ची का पहरन करके उसके साथ रेप किया गया पुलिस ने आरोपी को गिरफतार कर लिया है वही डंड़ाई थाना इलाके में एक आठ साल के बच्ची को एक शखस ने अपनी हवस का शिकार बनाया गुरुगराम मॉब लिंचिंग मामले में पुलिस ने चार लोगों को गिरफतार किया है क्राइम ब्रांच के टीम बाकी लोगों की जांच कर रही है 31 जुलाई को बात्शापुरी लाके में गौव मांस के शक में दो दर्जन योवकों ने पिक अवएन के ड्राइबर को हतोड़े से बुरी तरह पीटा था मामले में फजियत के बाद पुलिस हरकत में आई है पकरे गए योवकों से बाकी आरोपियों का पता लगाने की कोशिश की जा रही है चोरी के मामले में पठाल कोट जेल में बंद दो कैदी भागने के फिराक में थे लेकिन जेल कर्मचारियों ने उन्हें धर दबोचा दोनों कैदी जेल के दिवार फांद कर भागने के फिराक में थे लेकिन गायल हो गए दोनों को इलाज के लिए अस्पताल में भरती कर आए गया है अलिगर्ड के गांधी पार के लाके में विवाहिता की हत्या के मामले में पुलिस ने एक शाख्स को गिरफतार किया है पुलिस के मताबिक ये वारदात महिला के प्रेमी ने अंजाम दी थी युवक प्रेमीका की शादी से नारास था युवती राखी के लिए घर आई थी छट पर सोते वक्त युवक ने उसे मौत के घाट उतार दिया पुलिस ने आ स्क्राइब करना ना भूले